प्रेम से बोलिए श्री सदगुरु महाराज की जय। श्री सदगुरु महाराज की जय। श्री सदगुरु महाराज की जय। पूज्यपाद स्वामी श्री श्रीधर दास जी महाराज का प्रवचन, परमात्मा का स्वरूप। बंदो गुरु पद कंज कृपा सिंधु नर रूप हरि, महामोह तम पुंज जासु वचन रवि करनिक। उपस्थित सत्संग प्रेमी सज्जन वृंद, माताओं एवं बहनों, मैं सर्वप्रथम पूज्यपाद गुरुदेव को प्रणाम करता हूँ, जिनकी कृपा से आप लोग जहाँ तहाँ से पहुंचकर सत्संग से लाभान्वित हो रहे हैं। अभी आप लोगों ने संतों की वाणियों का श्रवण किया, उन्हें सुनकर मुझे ऐसा मालूम होता है कि अब कुछ सुनने और समझने के लिए बाकी नहीं रहा। गुरु महाराज ने इस पूर्णिया जिले के कोने कोने में संत मत के विचारों का सर्वसाधारण में प्रचार किया है। मैंने भी यही गुरुदेव से कुछ सीखा है। मैं तो इस भूमि को धन्यवाद देता हूँ जहाँ ऐसे महान गुरु का आविर्भाव हुआ। मैं आप लोगों से प्रार्थना करूंगा कि गुरु महाराज के अनमोल ज्ञान को अपने जीवन में उतारें। यदि आप इनके धर्मोपदेश को मानकर चलेंगे तो आपका जीवन महान हो जाएगा। अभी हम सबों ने मिलकर इस स्तुति गाई है। इसमें ईश्वर का स्वरूप स्पष्ट कर दिया गया है। सर्वेश्वर सर्वेश है, अखिलेश है, विश्वेश है सब पार में। उत्पन्न होने वाले पदार्थ में जो व्यापक होकर वर्तमान है वही ईश्वर है। ईश्वर सबसे सूक्ष्म है, इसलिए वह सर्वव्यापक है। उसकी सीमा नहीं है, वह असीम है, अपार है। गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज के वचन में भी है, प्रकृति पार प्रभु सब उर्वासी, ब्रह्म निरीह बिरज अविनाशी। ईश्वर अविनाशी है, उसका कभी नाश नहीं होता। संतों ने जो ज्ञान दिया है वह लोप सा होता जा रहा था। गुरु महाराज की कृपा से वह ज्ञान अब अनपढ़ लोगों में भी उदित हो रहा है। आज संसार के लोग विज्ञान की ओर बढ़े चले जा रहे हैं, लेकिन बड़े बड़े वैज्ञानिक भी इस अध्यात्म ज्ञान से वंचित हैं। इसलिए इस सत्संग के द्वारा अध्यात्म ज्ञान का प्रचार हो रहा है। इसी के लिए आज यहाँ यह आयोजन है। परमात्मा अनादि और अनंत है। वह सारे गुणों से संपन्न है और निर्गुण भी है। वह शरीर नहीं, शरीर में रहने वाला अर्थात शरीरी है। परमात्मा इंद्रिय गोचर नहीं, इंद्रियातीत है, अव्यक्त है। वह सारे प्रकृति मंडल में ओतप्रोत है। संत मत में उसको परम पुरातन, परम सनातन कहते हैं। गुरु महाराज के वचनों को जब पढ़ता हूँ तो बहुत आश्चर्य होता है कि उन्होंने परमात्मा के गूढ़तम ज्ञान का किस तरह अत्यंत सरलता से वर्णन किया है। मैं इस विषय में बहुत कम जानता हूँ, बस मैंने इतना कहा। पूज्यपाद का यह प्रवचन सिकलीगढ़ धरारा में अप्रैल 1976 ईस्वी में हुआ था। श्री सदगुरु महाराज की जय।